दिन की शुरुआत अगर एक हेल्दी नाश्ते से हो तो पूरा दिन आपका एनर्जेटिक रहता है और uttapam इसमें एक बेहतर विकल्प है। और आज मैं आपके साथ गेहूं के आटे से uttapam की recipe शेयर करूंगी। चावल के आटे से या फिर सूजी के uttapam हम सभी ने खाए हैं, पर कई बार हम सबके किचन में चावल का आटा या फिर सूजी नहीं होती, मगर गेहूं का आटा हम सभी के किचन में पाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी गेहूं का आटा, साथ में लिया है कुटी हुई हरी मिर्च और अदरक, स्वाद के अनुसार नमक और कुटी हुई लाल मिर्च। बस इतने ही मसालों से हम गेहूं के आटे से uttapam तैयार करेंगे। थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे और साथ में इसमें मिलाएंगे आधा कटोरी दही और इसका एक हम थोड़ा सा गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। इसी घोल को थोड़ा सा पतला कर लेंगे तो हम गेहूं के आटे से डोसा भी बना सकते हैं। तो दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसका एक लम्प्स फ्री बैटर हम तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने आधा चम्मच बेकिंग सोडा लिया है, आप चाहे तो यहाँ पर इनो भी रख सकते हैं इसमें, और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा uttapam का जो घोल है तैयार हो गया है। अब यहाँ पर गैस पे रखेंगे पैन और पैन को हम ग्रीस कर लेंगे। अब जैसे हम चावल के uttapam तैयार करते हैं या फिर सूजी के uttapam बनाते हैं, बस उसी तरीके से हमें गेहूं के आटे से भी uttapam बनाने हैं। तो बैटर को हम पोर करेंगे पैन में और इसे हल्का हल्का फैला लेंगे। और uttapam जो है थोड़ा से मोटे ही होते हैं तो इसे ज़्यादा नहीं फैलाएंगे। अब जो भी हमारे पास सब्जियां हैं हम इसमें ऊपर से डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने डाली है ग्रेट की हुई गाजर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और बारीक कटे हुए प्याज। प्याज मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा डाले हैं क्योंकि मुझे अनियन uttapam बहुत पसंद है। और इसके बाद इसमें ऊपर से डाल देंगे सांभर मसाला और सब्जियों को हल्का हल्का दबा लेंगे। कवर करके एक से डेढ़ मिनट के लिए कुक करेंगे। तो बहुत जल्दी नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। अब ऊपर से हल्का हल्का तेल डाल देंगे और इसे दूसरी साइड फ्लिप करके बस कुछ सेकंड के लिए हम इसे पका लेंगे। तो देखिए, अगर आपके पास सूजी नहीं है या फिर चावल का आटा नहीं है तो गेहूं के आटे से भी हम uttapam बना सकते हैं और ये भी उतने ही टेस्टी लगते हैं जितने कि चावल के आटे से या फिर सूजी से। तो बस इसी तरीके से हम गेहूं के आटे से सारे uttapam तैयार कर लेंगे। तो देखिए, कुछ ही मिनटों में हमारा गेहूं के आटे का नाश्ता तैयार हो गया है। और दोस्तों, गेहूं के आटे से uttapam मैंने भी फर्स्ट टाइम बनाया और हमारे घर में यह नाश्ता सबको बेहद पसंद आया। तो आप भी इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि आपको और आपकी फैमिली को गेहूं के आटे के uttapam कैसे लगे।
ये देखिए कितने सॉफ्ट हमारे गेहूं के आटे से uttapam तैयार हुए हैं। और बस इसे सर्व कीजिए अपनी मनपसंद चटनी के साथ। और दोस्तों, अगर मेरी आज की recipe आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और जो मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.